So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 31 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि अभी पैरालंपिक में भारत के लिए दो गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? तो आंसर होगा इसका अवनी लेखरा। तो अवनी लेखरा ये राजस्थान जयपुर से हैं, ये एक पैरा शूटर हैं और अभी इन्होंने जो पेरिस पैरालंपिक 2024 है वहां पे भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने यहाँ पे women's 10 metre air rifle shooting की एस एच वन कैटेगरी में गोल्ड जीता है और इसी के साथ वो पैरालंपिक्स में दो गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं, क्योंकि एक गोल्ड उन्होंने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में जीता था और अभी एक गोल्ड पेरिस पैरालंपिक में जीत लिया। तो इस तरह से पैरालंपिक्स में दो गोल्ड मेडल जीतने वाली वो पहली भारतीय महिला हैं। ये हमारा प्रश्न हो गया। वैसे अगर आपसे पूछे ना कि पैरालंपिक्स में दो गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन है, तो फिर आंसर देवेंद्र झाझरिया हो जाएगा, जिनका संबंध भाला फेंक से है। लेकिन यहाँ हमने महिलाओं में बात की है, महिलाओं में कौन बन गई है तो अवनी लेखरा। दोनों बातों को क्लियर रखना। वैसे अभी जो पैरालंपिक्स हैं उसमें आज तक की बात करेंगे, हमारे पास चार मेडल आ चुके हैं। मैं चारों एक बार आपको बता देता हूँ। एक गोल्ड तो ये अवनी लेखरा शूटिंग में लेकर के आई हैं। उसके अलावा एक ब्रॉन्ज मेडल हमारे पास इसी कैटेगरी में आया है जिस कैटेगरी में अवनी ने गोल्ड जीता है, और वो ब्रॉन्ज मोना अग्रवाल ने जीता है। और एक सिल्वर हमारे पास मनीष नारवाल लेकर के आए हैं men's 10 metre air pistol category में, और एक ब्रॉन्ज प्रीति पाल लेकर के आई हैं। और इनसे भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका बन सकता है कि पैरालंपिक्स में ट्रैक इवेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई हैं, तो आंसर होगा प्रीति पाल। 100 मीटर की दूरी इन्होंने तय की है 14.21 सेकंड में, और इस तरह से ये ब्रोंज लेकर के आई हैं। तो इससे बनने वाला प्रश्न भी मैंने आपको बता दिया दिया पैरालंपिक्स में ट्रैक इवेंट में पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय हैं। तो अभी तक आज तक ये हमारे पास चार मेडल आ चुके हैं, चारों के बारे में मैंने आपको बता दिया। बाकी पेरिस पैरालंपिक्स ये इस बार इसका सत्रहवां एडिशन है जो पेरिस में हो रहा है। 28 अगस्त को ये शुरू हुआ था और 8 सितंबर 2024 तक चलेगा। भारत की तरफ से 84 एथलीट इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं 12 खेलों में। और आपको बताया उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक फ्लैग बियरर कौन थे? सुमित अंतिल, जिनका संबंध भाला फेंक से है, और भाग्यश्री जाधव जो कि एक शॉट पुटर हैं। और इसमें शेफ डे मिशन किसे बनाया गया था? सत्यप्रकाश सांगवान को, ये भी ध्यान में रखना। अच्छा, ये तो पेरिस पैरालंपिक की हमने बात कर ली। अभी जो पेरिस ओलंपिक हुए थे उसका भी मैं आपको एक बार क्विक रिवीजन करवा दूं। तो पेरिस ओलंपिक का याद रखना, ये तैंतीसवां संस्करण था, समर ओलंपिक्स है, ये हो चुका है। इसका मैस्कॉट ओलंपिक फ्रिज था जो कि फ्रांस की एक पारंपरिक टोपी है। इसमें भारतीय मशाल वाहक अभिनव बिंद्रा रहे और भारतीय टीम को स्पॉन्सर किया था अदानी ग्रुप ने। उद्घाटन समारोह में ध्वज ध्वजवाहक फ्लैग बियरर शरद कमल और पीवी सिंधु थी। शरद कमल का संबंध टेबल टेनिस से है और पीवी सिंधु बैडमिंटन प्लेयर है। समापन समारोह में ध्वजवाहक मनु भाकर और पीआर श्रीजेश थे। मनु भाकर शूटर है और पीआर श्रीजेश का संबंध हॉकी से है।
शेफ the mission यहाँ पे गगन नारंग थे। और पेरिस ओलंपिक समिति में जूरी सदस्य बनने वाली पहली भारतीय महिला बिल्किस मीर थी। चार नए गेम्स को शामिल किया गया था इस बार, ब्रेकिंग, स्केटबोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग और सर्फिंग को। अगले वाले जो पेरिस ओलंपिक होंगे चार साल बाद वो लॉस एंजल्स में होंगे। साथ में मैंने आपको हमेशा बताया विंटर ओलंपिक्स के बारे में, जो 2030 के हैं वो फ्रांस में होंगे और 2034 वाले ये अमेरिका में होंगे। और 2026 वाले अब आप लोग बताएंगे कहाँ पे होंगे। बाकी पेरिस ओलंपिक में हमने छः मेडल जीते हैं, एक सिल्वर है, पांच ब्रॉन्ज हैं। एक बार देख लेते हैं उनको भी। मनु भाकर जो पेरिस ओलंपिक में पहला पदक यही लेकर के आई थी मनु भाकर, महिलाओं की ten metre air pistol event में। दूसरा मेडल मनु भाकर लेकर के आई है, लेकिन मिक्स्ड इवेंट में उनके साथ सरबजोत सिंह भी हैं, ten metre air pistol mixed event में। तीसरा मेडल स्वप्निल कुसाले लेकर के आए थे, ये भी शूटिंग में ही लेकर के आए थे, ब्रोंज लेकर के आए। तो तीनों मेडल हमारे पास शूटिंग में ब्रोंज आए थे। चौथा मेडल भारतीय पुरुष हॉकी टीम लेकर के आई थी, ये भी ब्रॉन्ज लाई है, लेकिन साथ में याद रखना इन्होंने किसको हराया, स्पेन को। फिर एक नीरज चोपड़ा जो भाला फेंक से इनका संबंध है, ये सिल्वर लेकर के आए। और छठा मेडल अमन सहरावत लेकर के आए रेसलिंग में, ये भी ब्रोंज मेडल लेकर के आए 57 किलोग्राम कैटेगरी में। तो अगर कंप्लीट मेडल लिस्ट हम देखते हैं तो भारत 71 रैंक पे रहा है, छह मेडल हमारे पास हैं, एक सिल्वर, पांच ब्रोंज हैं। टॉप पे अमेरिका है, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे जापान। तो यहाँ पे हमने पेरिस ओलंपिक का भी रिवीजन कर लिया और पेरिस पैरालंपिक का जो प्रश्न था वो भी हमने देख लिया। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं, अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने किस नगर पालिका को नेपाल का पहला स्वस्थ शहर और एशिया का दूसरा सबसे स्वस्थ शहर घोषित किया है? तो आंसर होगा धुलीखेल। तो अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने नेपाल के कावरे पालन चौक जिले के धुलीखेल नगर पालिका को नेपाल का पहला स्वस्थ शहर और एशिया का दूसरा सबसे स्वस्थ शहर घोषित किया है। तो इतना सा आपको याद रखना है। अब पहले मैं आपको नेपाल चलता हूँ, फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्टैटिक आपको बताऊंगा। देखो ये रहा मैप में नेपाल, कैपिटल काठमांडू है और यहीं पे आपको सार्क का हेडक्वार्टर भी मिलेगा। नेपाली रुपया यहाँ की करेंसी होती है और प्रेसिडेंट रामचंद्र पौडेल और प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली हैं। अच्छा, नेपाल से एक अच्छा प्रश्न बनेगा कि इसरो जो है ये नेपाल के एक सैटेलाइट को लॉन्च करने वाला है, उस सैटेलाइट का नाम क्या है? ये प्रश्न एग्जाम में आएगा तो आंसर करना मुनाल। मुनाल उपग्रह ये किसका है? नेपाल का है, याद रखना। अभी नेपाल के विदेश मंत्री भारत के दौरे पर थी, उनका नाम आरजू राणा देउबा है, याद रखना रखना। और अभी जब वो भारत आई थी तो हमने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए कि नेपाल से हम अगले दस सालों में दस हज़ार मेगावाट बिजली खरीदेंगे। उसके अलावा याद रखना नेपाल ने पोखरा को अपनी पर्यटन राजधानी बनाया है। अभी यहाँ पे पहला रेनबो पर्यटन सम्मेलन का आयोजन भी हुआ था। माउंट एवरेस्ट पर जो सबसे ज़्यादा चढ़ने वाले पर्वतारोही हैं या शेरपा है कामी रीता शेरपा, वो नेपाल से ही है। और एक और प्रश्न बन सकता है कि UPI unified payment interface system अपनाने वाला पहला विदेशी देश कौन सा है? तो नेपाल है। बाकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 में, इसीलिए 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे हम मनाते हैं। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में हो गया, डायरेक्टर जनरल तेद्रोस अधानोम है। आपको याद हो तो WHO ने सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एक AI digital health promoter launch किया था, उसका नाम सारा है, जो गिरीश चंद्र मुर्मू है। इनको 2027 तक यानी कि चार सालों के लिए WHO का बाहरी लेखा परीक्षक बनाया गया, एक्सटर्नल ऑडिट। WHO ने बताओ किसे दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक बनाया था, साइमा वाजेद को। और WHO ने अभी ही भारत का एक संस्था है निमहंस, उसको नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 भी दिया था। और WHO ने कोरोना वायरस के लिए एक वैश्विक नेटवर्क कोविनेट लॉन्च किया था। और मेनिनजाइटिस टीका यूज़ करने वाला पहला देश कौन सा है, याद रखना नाइजीरिया है। और उसके लिए जो वैक्सीन है उसका नाम है मैन फाइव सी वी. और याद रखना WHO का मेनिनजाइटिस को ख़त्म करने का लक्ष्य 2030 का है। अभी WHO ने मी डेविस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया था। इसकी फुल फॉर्म होती है मेडिकल डिवाइसेज इंफॉर्मेशन सिस्टम। यहाँ पर मेडिकल डिवाइसेस की सारी जानकारी आपको मिल जाएंगी। और अभी WHO ने लेटेस्ट हमने पढ़ा एम पॉक्स यानी कि मंकी पॉक्स बीमारी को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया था। तो WHO से सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने आपको यहाँ पे रिवाइज करवा दिए, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी हाल ही में बिहार के जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उन्होंने किस शहर में खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है? तो आंसर होगा राजगीर में। तो अभी 29 अगस्त को यानी कि जब हमने नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया, उसी मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजगीर में राज्य के पहले स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किया है। इस खेल परिसर में 24 बिस्तरों वाला अस्पताल भी होगा, मतलब मान लो किसी खिलाड़ी के चोट लग जाए तो वहीं उसका इलाज हो जाएगा। और ये देश का पहला ऐसा खेल स्थल होगा जहां पर एक ही स्थान पर खेल परिसर और खेल विश्वविद्यालय होगा। यहाँ पर एक साथ 24 खेलों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले साल की बात है, देश के पहले हाईटेक स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया था, बता सकते हो कहाँ पे? तो याद रखना मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और इसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे रखा जाएगा। अच्छा, अगर आपसे पूछे देश का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पे खुला खुला था? मणिपुर में, ये भी याद रखना। अब बात बिहार की है तो ये रहा मैप में बिहार, कैपिटल पटना है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। और बिहार दिवस कब मनाया जाता है? जिस दिन वर्ल्ड वाटर डे होता है यानी कि 22 मार्च को। यहीं पे आपको Valmiki national park, Rajgir wildlife sanctuary, Kaimur wildlife sanctuary मिल जाएगा। अभी आपको याद होगा बिहार के भागलपुर में खुलेगा राज्य का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र। मधुबनी पेंटिंग ये किस राज्य की है? बिहार की है। ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है। किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं? कोसी नदी को।
और कर्पूरी ठाकुर जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे, इन्हें जन नायक भी कहते हैं। अभी भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया। और अभी खेलो इंडिया अस्मिता योगासन लीग पूर्व क्षेत्र का आयोजन ये पटना बिहार में हुआ था। अच्छा, अब एक होमवर्क प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बिहार का एक हिलसा शहर है, कौन सा शहर है? हिलसा शहर। ये अभी न्यूज़ में था, न्यूज़ में क्यों था ये आपको बताना है। बाकी देखो कुछ और Current Affairs के प्रश्न में आपको बिहार से रिलेटेड रिवाइज करवाऊं तो मिशन दक्ष नाम से एक पहल यहाँ पे शुरू हुई थी। जातिगत आर्थिक सर्वेक्षण जारी करने वाला देश का पहला राज्य बना था बिहार। बिहार ने mission investigation at the rate seventy five days नाम से एक अभियान शुरू किया था। और बिहार के जेलों में जो कैदी हैं वो जो प्रोडक्ट बनाएंगे उन्हें किस ब्रांड नेम से बेचा जाएगा? मुक्ति नाम से। और डॉल्फिन के संरक्षण के लिए किस राज्य में गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य खुला? बिहार, बिहार के भागलपुर जिले में। भारत का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर ये पटना में मिलेगा आपको। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना यहाँ शुरू हुई थी। अच्छा, किस नगर निगम ने आम लोगों के लिए कैश फॉर वेस्ट योजना शुरू की थी? पटना नगर निगम। दुनिया का सबसे बड़ा विराट रामायण मंदिर ये बन रहा है बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में। सीबीडीसी का उपयोग करने वाला देश का पहला नगर निगम बना था पटना नगर निगम। ये एक तरह से ई करेंसी है। और बिहार सरकार ने मौसम की जानकारी देने के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया था जिसका नाम है मौसम बिहार। स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए मिशन परिवर्तन कहाँ पे शुरू हुआ था? बिहार में। थावे महोत्सव यहाँ पे मनाया जाता है। बिहार के मार्चा चावल को जीआई टैग मिला था। और एक बुक आई थी the book of Bihari literature, इसको अभय के ने लिखा है। देश के सबसे बड़े रबड़ डैम का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? गया बिहार में। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में बिहार के दो स्थलों को शामिल किया गया था, नालंदा विश्वविद्यालय और बोध गया का महाबोधि मंदिर। और भारत का पहला और एकमात्र डॉल्फिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको यही मिलेगा बिहार में, जिसका नाम Vikramshila Gangtek dolphin wildlife sanctuary है। मधेपुरा रेल कोच फैक्ट्री कहाँ मिलेगी? बिहार में। ये प्रश्न आता है एग्जाम में। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको यहाँ मिलेगा पटना बिहार में। अच्छा, यूं बताओ, दो हरित ऊर्जा कुशल शहर वाला भारत का पहला राज्य ये भी है बिहार, और वो दो राज्य राजगीर और बोध गया है। तो यहाँ पे बिहार से संबंधित कुछ Current Affairs और कुछ स्टैटिक के प्रश्न मैंने आपको रिवाइज करा, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में लॉन्च भारत के पहले प्रदूषण नियंत्रण पोत यानी कि पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल का नाम क्या है? तो आंसर होगा समुद्र प्रताप। तो समुद्र प्रताप पूछेंगे क्या है ये, तो याद रखना भारत का पहला प्रदूषण नियंत्रण पोत है ये। इसे किसने बनाया है? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। किसके लिए बनाया है? भारतीय तटरक्षक बल के लिए। तो ये पहली बार है जब प्रदूषण नियंत्रण पोत को स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित किया गया है। मैंने आपको बता दिया किसने बनाया, इसे अभी गोवा में लॉन्च किया गया है। तो अब ये प्रदूषण नियंत्रण पोत तटरक्षक बल को ईईजेड यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में तेल रिसाव अभियान में मदद करेगा। अच्छा, आप मुझे बताओ नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे ये कब मनाया जाता है? तो आपको याद होना चाहिए 2 दिसंबर को मनाते हैं। बाकी ऑप्शन देखो एक बार। आदित्य क्या है? भारत की पहली सोलर पावर बोट है, केरल में इसको लॉन्च किया गया था। भीष्म क्या है? तो ये एक पोर्टेबल हॉस्पिटल है जिसे आपात आपात की स्थिति में एरोप्लेन से आप ड्रॉप करोगे और वहाँ पे ये हॉस्पिटल बन जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। भी यूक्रेन गए थे जब मोदी जी, वहाँ पे भी हमने गिफ्ट में दिए थे ये पोर्टेबल हॉस्पिटल है, इतना सा याद रख लो आप। और इस तरह के प्रश्न आते हैं एग्जाम में। अभी ये नागास्त्र वन वाला एग्जाम में पूछा गया था प्रश्न और मैंने आपको कई बार रिवाइज करवाया है। क्या है नागास्त्र वन? आत्मघाती ड्रोन है। इसी तरह से गौरव भी आपसे पूछ सकते हैं, गौरव क्या है? अभी हमने न्यूज में देखा था, लॉन्ग रेंज ग्लाइड बॉम्ब है ये, जिसको डीआरडीओ ने बनाया है। इसी तरह से अभी एक एग्जाम में पूछा गया था उग्रम क्या है? असॉल्ट राइफल है, डीआरडीओ ने इसको बनाया है। अच्छा, विभव भी आपसे पूछ सकते हैं, विभव क्या है? तो भारतीय सेना में शामिल स्वदेशी निर्मित स्वनिष्क्रिय एंटी टैंक माइन से, इसको भी डीआरडीओ ने बनाया है। और आपसे नभ मित्र के बारे में भी पूछ सकते हैं, नभ मित्र बताओ क्या है? तो इसरो ने ये एक डिवाइस बनाया था मछुआरों के लिए, तो उसका नाम नभ मित्र था। निराक्षी आपसे पूछ पूछ सकते हैं, निराक्षी क्या है? तो ये एक पनडुब्बी है, पानी के नीचे बारूदी सुरंग का पता लगाएगी ये। और लीसा आपसे पूछेंगे, अब चलो ये होमवर्क प्रश्न हो जाता है, लीसा ये क्या है, लीसा आपको बताना है। तो ये जितने भी प्रश्न मैंने आपको बताया, इस तरह के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना, दो तो एग्जाम में आ चुके हैं, मैंने आपको बता ही दिया है। अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, अगर आप में से कोई स्टूडेंट पहली बार CRACK EXAM चैनल पे ये Current Affairs पढ़ रहे हैं तो आपको बता दूं, इन सभी क्वेश्चंस का या ये जो भी फॉर्मेट मैं आपको दे रहा हूँ, जिस तरह से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये सभी आपको पीडीएफ में मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी? अपने टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से आप पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए। बाकी अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर ज़रूर कर देना। चलो अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस मंत्रालय ने she box नाम से एक पोर्टल को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने। तो पोर्टल का नाम she box है और इसको महिला एवं बाल विकास जो हमारी मंत्री हैं अन्नपूर्णा देवी, इन्होंने ही लॉन्च किया है। क्या उद्देश्य है इस पोर्टल को लॉन्च करने का? तो इस पोर्टल पर महिलाएं यौन उत्पीड़न की शिकायतें दर्ज करा सकेंगी, उनकी शिकायतों को वो ट्रैक कर सकेंगी और ये पक्का कर सकेंगी कि उनकी शिकायत का निपटारा टाइम पर हो रहा है या नहीं हो रहा। तो पोर्टल का नाम याद रखना, she box portal है। किस मंत्रालय ने लॉन्च किया ये जरूर ध्यान में रखना। अच्छा, इसी तरह से दो तीन पोर्टल मैं आपको और रिवाइज कराऊं जो अभी न्यूज में थे। एक तो अभी हमने देखा लेटेस्ट प्रॉम्प्ट ड्रिप्स और जल विद्युत डीपीआर पोर्टल, इसको लॉन्च किसने किया था? हमारे जो आवास व ऊर्जा मंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर ने। और एक निर्माण पोर्टल हमने देखा था, सिविल सेवकों की मदद के लिए इसको लॉन्च किया गया था। अगर आप प्री एग्जाम पास कर ले तो ये एक लाख रुपए आपको मिलेंगे। ये निर्माण पोर्टल था। अभी अमृत ज्ञान कोष और संकाय विकास पोर्टल को लॉन्च किया था डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। चाकसू प्लेटफॉर्म को दूरसंचार निगम ने लॉन्च किया था, तो ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी अक्टूबर 2024 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के council of heads of government की बैठक होगी, कहां पर होगी? तो आंसर होगा पाकिस्तान में। तो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के council of heads of government की बैठक ये अक्टूबर 2024 में पाकिस्तान में होगी और अभी पाकिस्तान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस बैठक के लिए इनवाइट भी किया है। आपको याद होगा इस साल जुलाई के महीने में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक ये कजाकिस्तान में हुई थी और इसमें भारत की तरफ से हमारे जो विदेश मंत्री है सुब्रमण्यम जयशंकर, उन्होंने हिस्सा लिया था। और यहीं पे शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में दसवां सदस्य देश कौन बना था, ये आप लोग बताओ, मैं अभी बताता हूं आपको, पहले आप कोशिश करो कौन बना था। अभी हम एससीओ की ही बात करते हैं पूरी। देखो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, इसकी वैसे स्थापना हुई थी 1996 में, उस वक्त इसको शंघाई फाइव के नाम से जानते थे। 2001 में इसका नाम शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हुआ। इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है और महासचिव झांग मिंग हैं। 2017 में भारत और पाकिस्तान इसमें शामिल हुए थे और अब वैसे टोटल 10 मेंबर हो चुके हैं। पिछले साल इसका नाइन्थ नंबर का मेंबर बना था ईरान और अभी इसका दसवां मेंबर बन गया है कौन? बेलारूस। लेकिन साथ में ये भी याद रखना इसके दो पर्यवेक्षक देश भी हैं, ऑब्जर्वर कंट्रीज, कौन कौन से? अफगानिस्तान और मंगोलिया। आपको याद हो तो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहली कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल बनी थी फॉर 2022-23 के लिए वाराणसी। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी हाल ही में फतेमेह मोहजेरानी ये किस देश की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक पर्सन बनी है? तो आंसर होगा ईरान। आपको पता है ईरान में महिलाओं के लिए काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस हैं, उसके बावजूद ये वहाँ की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक पर्सन बनी है। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनका नाम फतेमेह मोहाजेरानी है। ईरान के जो भी नए प्रेसिडेंट बने थे मसूद पेजेश्कियान, उन्होंने ही इनको नियुक्त किया या उनके सुझाव पर ही इन्होंने ये पद संभाला है। और मैं आपसे अगर पूछूं कि यूक्रेन ने अभी दुनिया की पहली एआई जनरेटेड स्पोक पर्सन को नियुक्त किया था, नाम बता सकते हैं उनका नाम क्या है? तो याद रखना उनका नाम है विक्टोरिया शी. अब बात ईरान की है तो ये रहा मैप में ईरान, कैपिटल तेहरान होती है, करेंसी है ईरानी रियाल। प्रेसिडेंट हमने कहा नए बन गए मसूद पेजेश्कियान। चलो अब आप लोग बताना, ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न आ रहा है एक और, कि इन्होंने किनको रिप्लेस किया, मतलब इनसे पहले जो प्रेसिडेंट थे जिनका हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट में निधन हो गया था उनका नाम क्या है? ये निधन वाला प्रश्न बनेगा आपका। यहीं पे चाबहार पोर्ट आपको मिलेगा और अभी आपको याद होगा चाबहार पोर्ट में जो एक टर्मिनल है जिसको कहते हैं शाहिद बेहस्ती पोर्ट, उसको भारत ने लीज पे ले लिया है दस सालों के लिए। रामसर स्थल भी आपको यहीं पे मिलेगा जहाँ पे 2 फरवरी 1971 को 1971 को रामसर कन्वेंशन हुआ था वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए, इसलिए तो 2 फरवरी को हम वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में मनाते हैं। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अभी किस राज्य को स्वास्थ्य सेवा को बढ़ावा देने के लिए 500 मिलियन डॉलर का ऋण देने, लोन देने की घोषणा की है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ये महाराष्ट्र को 500 मिलियन डॉलर का लोन देगा ताकि यहाँ पे जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें सुधार लाया जा सके, उसे और बेहतर बनाया जा सके और क्वालिटी और किफ़ायती स्वास्थ्य सेवा यहाँ पे प्रोवाइड की जा सके। इसीलिए कितना 500 मिलियन डॉलर का लोन देगा एशियन डेवलपमेंट बैंक किसे? महाराष्ट्र को। एशियन डेवलपमेंट बैंक आप जानते हो, इसकी स्थापना होती है 1966 में, हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में और इसमें हेड है मसात्सुको असाकावा। और अभी आपको याद होगा एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत की GDP growth rate for financial year 2024-25 के लिए 7% बताया और अगले वित्त वर्ष 2025-26 के लिए 7.2% रहने का अनुमान लगाया है। इसी साल हमने देखा एशियन डेवलपमेंट बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए थे कौन? विकासशील। तो ये भी ध्यान में रखना। अच्छा अच्छा देखो बात तो यहाँ पे महाराष्ट्र की भी हुई है, तो ये रहा मैप में महाराष्ट्र। कैपिटल मुंबई हो गई, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। महाराष्ट्र से कुछ Current Affairs के प्रश्न मैं आपको रिवाइज कराऊं तो इस साल जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण हुआ था तमिलनाडु में, जिसका शुभंकर वीर मंगाई था, उसमें टॉप पे महाराष्ट्र था। यहाँ पे नमो शेतकारी महासम्मान निधि योजना शुरू हुई थी। भारत में लोगो वेधशाला कहाँ पे बनेगी? महाराष्ट्र के हिंगोली में। देश का पहला महिला रेलवे स्टेशन ये माटुंगा रेलवे स्टेशन है, याद रखना मुंबई में मिलेगा। महाराष्ट्र ने लेक लाडकी योजना शुरू की थी। यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना। लाडला भाई योजना यहाँ शुरू हुई और मुख्यमंत्री माझी लाड लाडकी बहिना योजना यहाँ पे शुरू हुई थी, जिसमें हर महीने पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं महिलाओं को। उसके अलावा मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना शुरू हुई यहाँ पे। अभी men's and women's national kho kho championship हुआ था, उसमें महाराष्ट्र विजेता रहा, दोनों में, मेंस में और वुमेन्स में भी। और महाराष्ट्र का पहला सोलर विलेज ये मान्य चिवाड़ी है, सतारा डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना, सारे इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र से संबंधित सारे Current Affairs हैं ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं, हाल ही में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2024 का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा मुंबई में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी 30 अगस्त को मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में शामिल हुए। अभी मोदी जी ये महाराष्ट्र के दौरे पर थे और उन्होंने महाराष्ट्र के पालघर में लगभग 1560 करोड़ रुपए की लागत से 218 फिशिंग प्रोजेक्ट का शिलान्यास भी किया, जिसका उद्देश्य है फिशिंग सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर और प्रोडक्टिविटी को बढ़ावा देना। तो इस प्रश्न में तो इतना सा ध्यान रखो, ग्लोबल फिनटेक फेस्ट का आयोजन अभी कहाँ पे हुआ था? मुंबई में हुआ था। अच्छा, यहाँ पे कुछ और समिट्स और सम्मेलन मैं आपको रिवाइज कराता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, सारे 2024 के हैं, ध्यान से सुनना। जैसे कि अभी एआई सुरक्षा पर दूसरा सम्मेलन इसी साल हुआ था साउथ कोरिया के सियोल में। पहला वाला नवंबर 2023 में हुआ था यूके के ब्लेचले में। और वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट का आयोजन यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ। वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट ब्रुसेल बेल्जियम में हुआ। नवा रायसीना डायलॉग का आयोजन नई दिल्ली में हुआ, जिसमें चीफ गेस्ट ग्रीस के प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोताकिस थे। पहला digital India future skill summit Guwahati में हुआ। सातवां हिंद महासागर सम्मेलन पर्थ ऑस्ट्रेलिया में हुआ। विश्व सरकार सम्मेलन 2024 दुबई में हुआ। और भारत ने अभी यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता की थी नई दिल्ली में, 46 नंबर का एडिशन था। Vibrant Gujarat global trade show का आयोजन गांधीनगर में हुआ। नवा अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन फरीदाबाद में हुआ। सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन नासिक में हुआ। पहला भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो का आयोजन गुवाहाटी में हुआ। और कृषि अर्थशास्त्रियों का बत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2024 नई दिल्ली में हुआ। भारत ने दूसरी बार इसको होस्ट किया था। तो ये 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट समिट्स हैं, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी अगस्त 2024 में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो आंसर होगा गौतम अडानी। तो अभी 29 अगस्त 2024 को ही हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2024 जारी की गई है, जिसमें भारत के सबसे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी बनाए गए हैं, जो कि अडानी ग्रुप के मालिक हैं। 11.6 लाख करोड़ की संपत्ति के साथ ये पहले स्थान पर है, यानी कि भारत के सबसे अमीर व्यक्ति है। मुकेश अंबानी दूसरे स्थान पे आ गए। तीसरे स्थान पे शिव नादर हैं, जो कि एचसीएल के हैं, और Cyrus Poonawalla Serum Institute of India Pune के जो संस्थापक हैं वो चौथे स्थान पर हैं। आप तो पहले और दूसरे ध्यान रख लो। और वैसे ये जो लिस्ट होती है ना, ये टाइम के साथ चेंज होती रहती है। कभी कोई पहले स्थान पे आ जाता है, फिर पहले वाले दूसरे पे, दूसरे वाले पहले पे, ये चलता रहता है। तो अपडेटेड वाली ध्यान रखा करो हमेशा। मतलब आपका एग्जाम जब भी होने वाला है उससे पहले लेटेस्ट एक बार देख लो कि जो लेटेस्ट लिस्ट आई है उसमें कौन कौन से स्थान पर है। वैसे इस लिस्ट में सबसे युवा कौन बताए गए? केवल्य वोहरा बताए गए, मात्र 21 साल इनकी उम्र है। क्विक कॉमर्स स्टार्टअप है जेप्टो, उसके ये संस्थापक हैं। और इस लिस्ट में पहली बार शाहरुख खान को भी शामिल किया गया है। तो गाइज ये थी आज की आपकी Current Affairs की क्लास। जो नए स्टूडेंट अगर वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा आपको आज का सेशन कैसा लगा। और आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है, वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में यार एक बार शेयर ज़रूर कर देना। बाकी पीडीएफ के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। तो चलो कल के Current Affairs का एक बार क्विक रिविजन हम कर लेते हैं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो यहाँ पे हम 30 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिविजन कर रहे हैं। पहला प्रश्न पूछा था अभी केंद्रीय वित्त मंत्री जी ने जीएसटी भवन का उद्घाटन किया था कहाँ पे? राजस्थान के उदयपुर में। फिर पूछा सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बन गए राजविंदर सिंह भट्टी। फिर पूछा अभी अगस्त 2024 में कहाँ से भारत की दूसरी परमाणु पनडुब्बी अरिघात को नौसेना में शामिल किया गया? विशाखापत्तनम। फिर पूछा under 20 South Asian Football Federation football championship का खिताब किसने जीता? बांग्लादेश ने। फिर पूछा नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया 29 अगस्त को। फिर पूछा सिंगल स्ट्रेन ओरल हैजा वैक्सीन हिलकोल ये कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो हैदराबाद में भारत बायोटेक ने बनाया इसे। फिर पूछा स्लिम मून मिशन से संपर्क टूट जाने के बाद किसने इसका परिचालन बंद कर दिया? जाक्सा ने, जापान का स्पेस एजेंसी है। फिर पूछा शानशान नाम का तूफान ने किस देश में तबाही मचाई? तो जापान।
और एक ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप को पार करने वाली पहली नॉन टेक कंपनी बन गई है बर्कशायर हैथवे। और आखिरी प्रश्न था, किसने भारतीय राष्ट्रीय चेस चैंपियनशिप का टाइटल जीत लिया? कार्तिक वेंकटरमन ने। चलो अभी कल कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के प्रश्न में पूछा था भी किस राज्य में खोंगजोम दिवस मनाया गया था, तो आंसर होगा मणिपुर। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।